Friends, welcome to my channel. I am Akanksha Grehri. आज मैं आप लोगों को जीएस दृष्टि की आर्थिक एवं सामाजिक विकास के नेक्स्ट पार्ट पढ़ाने जा रही हूँ और भी इसके कई पार्ट्स आएंगे। इसकी खास बात यह है कि इसमें चित्रात्मक प्रस्तुति की गई है, मीन्स सभी टॉपिक को बहुत ही अच्छे से चित्र के माध्यम से और रे डायग्राम के माध्यम से कवर किया गया है। अगर आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप इस सीरीज को अवश्य देखकर जाएं, आपको निश्चय लाभ होगा। देखिए, ये बहुत ही पतली बुकलेट है जिसमें से आप देख सकते हैं 72 पेजेस हैं, जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए। ठीक है, आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप इसको जरूर एक बार रिवाइज करके जरूर जाइए। आइए हम लोग देखते हैं कि अभी तक हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ लिया है। हमने पढ़ा है भाग ए आर्थिक विकास। आर्थिक विकास में अर्थव्यवस्था सामान्य परिचय पढ़ा है, राष्ट्रीय आय, सतत विकास, अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक जिसमें है प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र। और क्या पढ़ा, राजकोषीय नीति एवं राजस्व, नियोजन, मुद्रा एवं बैंकिंग। और भाग बी भी हमने खत्म कर लिया है। ये सामाजिक विकास है, इसमें हमने पढ़ा था मानव विकास, रोजगार, बेरोजगारी तथा कल्याणकारी योजनाएं। मैंने आप लोगों को बताया है कि योजनाएं बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके एग्जाम की दृष्टि से। और फिर पढ़ा है गरीबी। आज हम पढ़ेंगे भाग सी। भाग सी में वैदेशिक क्षेत्र, जिसमें है हम पढ़ेंगे व्यापार के बारे में। ठीक है, व्यापार के बारे में। ओके फ्रेंड्स, आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं एक कोटेशन से। देखिए आइए क्या है, देखिए अगर कहीं भी आपको ये लग रहा है कि मुझे दोबारा चांस मिल रहा है कोई भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए या कुछ भी शुरुआत करने के लिए, अगर आपके पास एक भी परसेंट चांसेस हैं तो आप उसको ज़रूर करिए। लेकिन हाँ, इस तरीके से करिए, पूरी जी जान लगा लीजिए, मीन्स अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए। जब आप जानते हैं कि किसी चीज़ को हंड्रेड परसेंट देते हैं तो आपसे वो ज़रूर हो पाता है। ठीक है, तो आप देख लीजिए कैसे नहीं सफल होते हैं। अगर आपको लग रहा है कि मेरा एग्जाम निकलने के चांसेस वन परसेंट भी है तो आप अच्छे से पूरी लगन और निष्ठा से आप अपनी तैयारी में लग जाइए, फिर आप देखिए आपसे एग्जाम कैसे नहीं निकलता है। ठीक है, देखिए अगर, अगर एक परसेंट भी मौका मिलता है, अगर आपको एक परसेंट भी मौका मिलता है तो पूरी जान लगा दो, कामयाबी मिलना तय है। ठीक है, कुछ भी अगर आपको चांस मिल रहा है कि मेरा यहाँ पे कुछ हो सकता है, मेरा यहाँ पे सिलेक्शन हो सकता है या मैं कुछ भी कर सकता हूँ या कर भी, कर, कर, कर सकती हूँ, तो आप पूरी ताकत लगा लीजिए उस चीज़ को पाने के लिए, तो आप देखिएगा जरूर सफल होंगे। ये आप चीज़ कर कर देखिए। देखिए मैंने आपको बताया है कि ज़िंदगी एक बार मिलती है, बार बार नहीं मिलती है, बार बार आपको ह्यूमन लाइफ नहीं मिलेगी, तो आप क्यों नहीं वो, वो चीज़ करिए जो चीज़ आपने डिसाइड किया है, जो आपका ड्रीम है कि हमें अपनी लाइफ ऐसी बितानी है। देखिए हर चीज़ कोई सुधार नहीं सकता है, आपको अपनी लाइफ का डिसीजन मेकिंग खुद बनना है, डिसीजन मेकर खुद बनना है, किसी और को नहीं बनना है, किसी और को बनने देना भी नहीं है। ठीक है, तो आपको बस अपने लाइफ सुधारने के लिए है तो वो सिर्फ आप हैं। आप चाहे अपनी लाइफ को बर्बाद कर सकते हैं या उसे अच्छे मुकाम पे ला सकते हैं जो आप चाहते हैं। ठीक है, आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर से।
देखिए आज का टॉपिक हमारा क्या है, वैदेशिक क्षेत्र, ठीक है, वैदेशिक क्षेत्र भाग सी। देखिए इसके अंतर्गत हम लोग क्या पढ़ेंगे, कुछ इंडेक्स पढ़ेंगे, मीन्स सूचकांक के बारे में पढ़ेंगे, और अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, ठीक है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, विदेशी निवेश है, ठीक है, इस सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। आइए हम लोग देखते हैं क्या क्या पढ़ेंगे। वैदेशिक क्षेत्र के अंतर्गत व्यापार, विदेशी निवेश, विनिमय दर, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों तथा विभिन्न सूचकांकों आदि की चर्चा की जाती है, ठीक है। किस किस की जाती है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन, सूचकांक, विदेशी निवेश और विनिमय दर की, ठीक है। आइए हम लोग देखते हैं सबसे पहले व्यापार। देखिए व्यापार, देखिए जो व्यापार है हमारा, वो हमारा आ, दो टाइप्स है इसके। एक होता है हमारा व्यापार जो है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होते हैं, एक होता है घरेलू व्यापार। इतना ध्यान रखिए, जो अंतर्राष्ट्रीय जो व्यापार होते हैं ये राष्ट्र की जो अपना अपना राष्ट्र है उसकी सीमाओं से, बॉर्डर से, बॉर्डर से दूर की जाती है, बॉर्डर के आ, से पार की जाती है। लेकिन जो घरेलू हमारा व्यापार है ये हमारा भौगोलिक सीमा के अंतर्गत की जाती है, ठीक है। जो हमारा घरेलू व्यापार है ये हमारा जो की जाती है ये भौगोलिक सीमाओं के अंतर्गत की जाती है, ठीक है। देखिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के अंतर्गत हम लोग क्या क्या आदान प्रदान करते हैं, जो पेटेंट्स होते हैं, ट्रेड होते हैं, ठीक है, पेटेंट होते हैं, ट्रेड होते हैं और कॉपीराइट होते हैं, ये सब का भी हम लोग आदान प्रदान करते हैं। आइए हम लोग डिटेल में देखते हैं, ठीक है, ओके, देखते हैं। देखिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार दो टाइप होते हैं, एक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, एक घरेलू व्यापार। देखिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार हमारा क्या होता है, अब देखिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार वह व्यवसायिक क्रिया जो राष्ट्र की सीमाओं के पार की जाती है। क्या की जाती है, जो राष्ट्र के सीमाओं के पार की जाती है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहलाती है। इसमें न केवल वस्तुओं व सेवाओं का व्यापार सम्मिलित है, बल्कि पूंजी, तकनीक और बौद्धिक संपत्ति, बौद्धिक संपत्ति मतलब क्या है, पेटेंट, ट्रेडमार्क, ज्ञान एवं कॉपीराइट आदि का आदान प्रदान किया जाता है। आपको नाम से ही पता चल पा रहा है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मीन्स जो वो हम लोग व्यापार जो हम अपनी सीमाओं से परे करते हैं, अपने जो जो हमारे देश की सीमाओं से वो परे करते हैं, उसको अंतर्राष्ट्रीय व्यापार बोलते हैं। इसमें केवल पूंजी, तकनीक, पूंजी ना तो इसमें केवल वस्तुओं एवं सेवाओं का व्यापार सम्मिलित है, बल्कि इसमें पूंजी और तकनीक, बौद्धिक संपत्ति को भी इंक्लूड किया गया है। आइए हम लोग देखते हैं घरेलू व्यापार। अभी हमने देखा है कि जब व्यापारिक क्रियाएं भौगोलिक सीमाओं की परिधि में होती, परिधि से मतलब है उसी के अंतर्गत, उसी के अंदर, तो इसे घरेलू व्यापार अथवा राष्ट्रीय व्यापार कहते हैं। इसे आंतरिक व्यापार भी कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। अब आइए नेक्स्ट, भुगतान संतुलन। देखिए क्या है भुगतान संतुलन, देखिए आइए देखते हैं। देखिए इसमें क्या है, देखिए किसी देश के निवासियों, देखिए जो किसी देश के जो निवासियों का जो शेष होता है वो विश्व के साथ समग्र आर्थिक लेन देन का वार्षिक विवरण भुगतान संतुलन कहलाता है। समझ रहे हैं, किसी देश के निवासियों का जो शेष विश्व के साथ समग्र आर्थिक जो लेन देन होता है वो वार्षिक विवरण भुगतान संतुलन कहलाता है। देखिए जो भुगतान संतुलन है एक लेखांकन है, ये क्या है, लेखांकन है जो सदैव संतुलित रहता है, जो सदैव क्या रहता है, संतुलित रहता है, ठीक है। देखिए भुगतान संतुलन क्या है कि ये एक लेखांकन है और जो ये सदैव बैलेंस में रहता है। अब हम देखेंगे भुगतान संतुलन के घटक क्या क्या हैं। देखिए जो इसके घटक हैं वो कौन कौन से हैं, आइए देखते हैं कौन कौन से हैं। चालू खाता एक क्या है, करेंट अकाउंट, दूसरा क्या है, पूंजी खाता या कैपिटल अकाउंट, तीसरा क्या है, सरकारी व्यवस्थापन खाता, ऑफिशियल सेटलमेंट अकाउंट, अशुद्धियाँ एवं भूल चूक, एरर एवं ओमिशन, ठीक है, ये हमारे भुगतान संतुलन के घटक हैं। आइए हम लोग देखते हैं कि करंट अकाउंट में हम लोग क्या क्या करते हैं। देखिए जो हम करंट अकाउंट, करंट अकाउंट में हम लोग देखते हैं, क्या देखते हैं, वस्तुओं में व्यापार, सेवाओं में व्यापार, अंतरण भुगतान। क्या क्या है, वस्तुओं में व्यापार, सेवाओं में व्यापार, अंतरण भुगतान। जो हमारा वस्तुओं में जो व्यापार आता है, ये वस्तुओं का निर्यात भी किया जाता है, वस्तुओं का आयात किया जाता है। निर्यात मीन्स क्या होता है कि अपने देश से सामान बाहर कहीं और भेजना। आयात का मतलब होता है कि बाहर से अपने देश में सामान मंगाना। ये आप ध्यान में रखिएगा, कई बार पूछ लिया जाता है इसका टर्म्स का मतलब। निर्यात मतलब भेजना, आयात मीन्स मंगाना, आप ऐसे देख सकते हैं, ठीक है। दूसरा हम देखेंगे सेवाओं में व्यापार। सेवाओं में व्यापार क्या होते हैं, शुद्ध ग्रेजुटी आय, क्या है, शुद्ध ग्रेजुटी आय और शुद्ध नॉन ग्रेजुटी आय, ठीक है, शुद्ध ग्रेजुटी आय, शुद्ध नॉन ग्रेजुटी आय। अंतरण भुगतान में क्या देखेंगे, उपहार, प्रेषित धन तथा अनुदान। क्या है, उपहार, प्रेषित धन तथा अनुदान, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। देखिए चालू खाता के, आइए देखते हैं क्या है चालू खाता। अभी हमने बताया कि चालू खाता के प्रकार क्या क्या है, ठीक है। चालू खाता करंट अकाउंट, देखिए चालू खाता, चालू खाते में वे सब लेन देन आते हैं जो वस्तुओं एवं सेवाओं के व्यापार तथा एक पक्षी हस्तांतरण से संबंध रखते हैं। एक पक्षी मीन्स का मतलब है या तो या ना लौटाए जाने वाले हस्तांतरण, ठीक है, या तो लौटाए जाने वाले या ना लौटाए जाने वाले हस्तांतरण, दो होते हैं। तो इसमें क्या एक पक्षी मतलब या ना लौटाए जाने वाले चीज़ों से है, ठीक है। तो चालू खाते क्या होते हैं कि जो वस्तुएं तथा सेवाओं के व्यापार तथा एक पक्षी हस्तांतरण के संबंध में रखते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं। देखिए चालू खाता में संतुलन एवं असंतुलन हम लोग देखते हैं। चालू खाता में संतुलन एवं असंतुलन हम लोग देखते हैं। देखते हैं क्या है। देखिए चालू खाता तब संतुलन में होता है, याद रखिए चालू खाता तब संतुलन में होता है जब चालू खाते में प्राप्तियां चालू खाते के भुगतानों के बराबर होते हैं। क्या होते हैं, देखिए जो चालू खाता तब हमारा बैलेंस में होता है जो चालू खाते में जो प्राप्तियां जितना आपने प्राप्त किया है, हाँ, वो किसके बराबर है, भुगतान के बराबर है, जितना आपने भुगतान किया है, ठीक है, आप ध्यान रखिएगा, तभी ये हमारा बैलेंस में रहेगा। और देखते हैं चालू खाता, चालू खाते के आधिक्य का अर्थ है कि देश को अन्य देशों से प्राप्तियां लेना है। क्या है कि एक देश को अन्य देशों से प्राप्तियां लेना है। और चालू खाते के घाटे का अर्थ है, देखिए घाटे का अर्थ क्या है कि किसी अन्य देश, देशों का ऋणी होना, मतलब क्या है, देखिए प्राप्ति मतलब क्या होता है कि प्राप्ति मतलब क्या होता है, देखिए चालू खाते का अधिक का अर्थ है कि एक देश को अन्य देशों से प्राप्तियां लेना है, ठीक है, ये प्राप्तियां हैं, आधिक्य, आधिक्य का अर्थ है। और चालू खाते का घाटे का अर्थ है, आधिक्य मतलब होता है कि उसके पास सामान आया। देखिए कुछ ECONOMICS में थोड़ा टर्म होते हैं जो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, क्योंकि क्या होता है बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिसको पहले से ECONOMICS थोड़ा टफ लगती है, इसीलिए मैं ये सीरीज पहले ही स्टार्ट कर रही हूँ कि ताकि आपको एग्जाम के आते आते एक से दो तीन बार आप जरूर इस लेक्चर को रिवाइज कर लें, ताकि आपके माइंड में सारे कॉन्सेप्ट और सारे टर्म्स हमेशा के लिए याद रह जाएँ, ठीक है। तो अधिक का अर्थ क्या है, प्राप्ति से है, और घाटे का अर्थ है कि किसी अन्य देशों का ऋणी होना, ठीक है, ओके। इसमें समझ गए संतुलन असंतुलन। अब देखिए कुछ हमारे फार्मूले हैं। देखिए चालू घाटे का अधिक, ये आप जरूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि अगर ये ध्यान रख लिए हैं आप, ये ध्यान अगर आप रख लिए हैं तो आप कुछ भी याद कर लेंगे। देखिए संतुलित चालू खाता अभी हमने देखा है कि जितनी प्राप्तियां हो वो उतनी ही हमारी भुगतान हो, ठीक है, ये हमने भी देखा है। देखिए चालू खाते का अधिक क्या होगा, मतलब अधिक तभी होगा ना, मान लीजिए आपके पास, आपके पास अधिक तभी होगा कि मान लो आपके पास क्या है, आपके पास दस रुपये हैं, जिनमें से आपने दो रुपये खर्चा किया, आठ रुपये बचा, तो तभी अभी भी आपके पास अधिक ही है, ठीक है, अभी भी आपके पास अधिक ही है। जितनी प्राप्तियां हो, प्राप्तियां हैं, मान लो आपने भुगतान कितना किया, मान लो आपने कोई कोई चीज़ बेचा, आपने खरीदा था दस रुपये में, आपने बेचा उसको कितने रुपए में, पंद्रह रुपये में, ठीक है, पंद्रह रुपये में आपने बेचा, तभी भी आपको क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं। अब चालू खाते का घाटा से क्या तात्पर्य है कि हमारा भुगतान ज़्यादा हो जाता है, मतलब क्या है, आप ज़्यादा खर्च कर रहे हो, आपके पास एक रुपये है, आप दो रुपये खर्च कर रहे हो, आपको दो, आपको एक रुपये मिल रहा है तो आप दो रुपये खर्च कर रहे हो, ठीक है, प्राप्तियाँ आप ज़्यादा भुगतान कर रहे हो तो चालू खाते का एक घाटा होगा, ठीक है, ये टर्म्स याद रख लीजिएगा, बहुत ही ईजी है, ठीक है, मैंने आपको आसानी से समझा दिया। अब आइए नेक्स्ट, पूंजी खाता। पूंजी खाता कैपिटल अकाउंट। हमने चालू खाता तो देख लिया है कि चालू खाता में हमारा क्या होते हैं कि वस्तुओं और सेवाओं का जो व्यापार होता है एक पक्षी होता है, एक पक्षी हस्तांतरण होता है, ठीक है, एक पक्षी होता है बस, ठीक है। अब हम कैपिटल अकाउंट में देखते हैं क्या है। देखिए देश के पूंजी खाते के अंतर्गत देश की वित्तीय परिसंपत्तियों के लेन देन आते हैं, ठीक है, क्या है, देश के पूंजी खाते के अंतर्गत देश की वित्तीय परिसंपत्तियों के लेन देन आते हैं जो अल्पावधि एवं दीर्घावधि उधार दान तथा उधार ग्रहण, निजी तथा सरकारी निवेशों के रूप में ये पाए जाते हैं, ठीक है। क्या है हमारा, क्या हमारा देश के पूंजी खाते के अंतर्गत देश की जो वित्तीय परिसंपत्तियों के जो लेन देन आते हैं, चाहे वो अल्पावधि के हो या दीर्घ अवधि के हो, उधार दान या उधार ग्रहण और निजी तथा सरकारी निवेशों के रूप में पाए जाते हैं। समझ में आया, ठीक है, चाहे वो आ, कम समय के लिए हो या ज़्यादा समय के लिए हो, उधार दान, उधार ग्रहण या निजी सरकारी निवेशों के रूप में पाए जाते हैं। देखिए इसमें क्या है, पूंजी लेखा ऋणों एवं निवेशों के अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव को दर्शाता है। क्या दर्शाता है, जो पूंजी लेखा ऋणों और निवेशों के अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव को दर्शाता है और देश की परिसंपत्तियों और देवताओं में हुए परिवर्तनों को ये व्यक्त करता है, ठीक है। दीर्घावधि लेन देन वे होते हैं, देखिए दीर्घावधि लेन देन क्या होते हैं, जिनकी जिनकी परिपक्वता या जिनकी मैच्योरिटी, जिनकी मैच्योरिटी अवधि एक वर्ष, एक वर्ष या एक वर्ष या एक वर्ष से अधिक होती है, ठीक है, और उनमें प्रत्यक्ष निवेश जैसे विदेशी प्लांट लगाना, विदेशी ब्रांडों और स्टॉकों का क्रय करना तथा अंतर्राष्ट्रीय ऋण शामिल किए जाते हैं, ठीक है। देखिए दीर्घावधि लेन देन वे होते हैं जो हमारे एक साल से अधिक के लिए होती है, ठीक है, जिनमें क्या क्या शामिल है, विदेशी निवेश, जिसमें प्रत्यक्ष निवेश जैसे विदेशी प्लांट लगाना, विदेशी ब्रांडों और स्टॉकों का क्रय करना, अंतर्राष्ट्रीय ऋण इसमें शामिल है। देखिए चालू खाता और पूंजी खाते का जोड़ बुनियादी शेष कहलाता है। क्या कहलाता है, बेसिक बैलेंस कहलाता है। आप याद रखिएगा जो चालू खाता है और पूंजी खाते का दोनों का जोड़ दिया जाए तो क्या कहलाता है, बेसिक बैलेंस कहलाता है, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा, दीर्घावधि लोन पूछ लिया जाता है, दीर्घावधि लेन देन क्या होते हैं, ठीक है, जिसकी जिसकी मैच्योरिटी की सीमा एक वर्ष से अधिक होती है। अब आइए अब आइए हम लोग देखते हैं पूंजी खाते के घटक क्या क्या हैं। पूंजी खाते के घटक कौन कौन से हैं, देखिए कौन कौन से हैं। निवेश है, विदेशी ऋण है, विदेशी सहायता है। क्या है पूंजी खाते के घटक क्या है? निवेश है। निवेश में हमारा क्या क्या आ जाएगा? प्रत्यक्ष निवेश और पोर्टफोलियो निवेश। जो प्रत्यक्ष निवेश में आएगा एफडीआई, इक्विटी पूंजी, ठीक है। जो पोर्टफोलियो निवेश में आएगा एफआईआई, विदेशी फंड आ जाएगा, ठीक है। हम लोग देखते हैं, देखिए निवेश, निवेश में क्या है? प्रत्यक्ष निवेश और पोर्टफोलियो निवेश। पोर्टफोलियो निवेश में क्या है? एफआईआई और विदेशी फंड आ जाता है। और हमारा प्रत्यक्ष निवेश में एफडीआई, इक्विटी पूंजी और पुनर्निर-, पुनर्निवेशित आय तथा अन्य प्रत्यक्ष पूंजी प्रवाह, ये सब हमारे किस में आते हैं? प्रत्यक्ष निवेश में आते हैं, ठीक है। अब आइए हम लोग देखते हैं विदेशी ऋण। विदेशी ऋण हमारा क्या है? विदेशी व्यापारिक ऋण, अल्पकालिक ऋण, ठीक है। विदेशी व्यापारिक ऋण और अल्पकालिक ऋण। विदेशी सहायता हमारा क्या है? सरकारी सहायता, अंतर सरकारी, सरकारी सहायता, अंतर सरकारी, बहुपक्षीय तथा द्विपक्षीय ऋण, बहुपक्षीय तथा द्विपक्षीय ऋण, ये विदेशी सहायता होती हैं, ठीक है। अब आइए हम लोग थर्ड देखेंगे सरकारी व्यवस्थापन खाता। ये सब हम लोग पढ़ रहे हैं भुगतान संतुलन के घटक, जिसमें हम लोगों ने पहले पढ़ा है चालू खाता मीन्स करेंट अकाउंट, दूसरा हमने पढ़ा है कैपिटल अकाउंट, अब हम तीसरा पढ़ रहे हैं ऑफिशियल स्टेटमेंट अकाउंट। देखिए क्या है, यह खाता सामान्यतः वर्ष के दौरान देश की विदेशी सरकारी धारकों के पास तरल तथा अतरल देवताओं में परिवर्तनों को और राष्ट्र की सरकारी रिजर्व परिसंपत्तियों में परिवर्तन को मापता है, ठीक है। ये जो खाता है ये सामान्यतः जो वर्ष के दौरान देश की जो विदेशी सरकारी धारकों के पास जो तरल है तथा अतरल है वो सब देवताओं में जो परिवर्तन है और राष्ट्र की सरकारी रिजर्व परिसंपत्तियों के परिवर्तन को ये मापता है, ठीक है, मापता है। देखिए किसी देश की जो हमारी सरकारी रिजर्व परिसंपत्ति होती है, जो हमारी सरकारी रिजर्व परिसंपत्ति होती हैं, संपत्तियों में उसके स्वर्ण का जो स्टॉक होता है, जो गोल्ड का स्टॉक होता है, उसकी परिवर्तनीय विदेशी करेंसियां तथा विशेष आहरण अधिकार के धारण और आईएमएफ में उसकी निवल स्थिति शामिल है, ठीक है। देखिए जो किसी देश की जो सरकारी रिजर्व परिसंपत्तियां में उनके जो स्वर्ण का स्टॉक होता है उसकी परिवर्तनीय विदेशी करेंसियां तथा विशेष आहरण अधिकार के धारण और आईएमएफ में उसकी निवल स्थिति शामिल है। देखिए मैंने आईएमएफ का फुल फॉर्म आपको बताया है, आप बता सकते हैं। अगर आपने मेरा पिछला लेक्चर नहीं देखा है तो आप मेरे लेक्चर में जा सकते हैं, मैं आपको बहुत ही अच्छे से डिटेल में बताई हूँ, ठीक है, आईएमएफ, ठीक है। देखिए फोर्थ देखिए एरर और ओमिशन, ठीक है, चार टाइप होते हैं, लास्ट है अशुद्धियाँ और भूल चूक, एरर्स एंड ओमिशंस। ये मदें प्रत्येक देश के भुगतान संतुलन खाता में होती है। ये जो मदें हैं प्रत्येक देश के भुगतान संतुलन खाते में होती है। अशुद्धियाँ और भूल चूक संतुलन मद है, क्या बैलेंसिंग आइटम है, क्या है अशुद्धियाँ एरर्स और ओमिशन जो है ये बैलेंसिंग आइटम है या संतुलन मद है, ठीक है, आप इसको ध्यान में रखिएगा। अब देखिए भुगतान असंतुलन को, को दूर करने के उपाय, ठीक है, हमने पढ़ लिया है भुगतान संतुलन को संतुलन के घटक पढ़ लिया, जिसमें चार पॉइंट हम लोगों ने पढ़ चुका है। अब हम पढ़ेंगे भुगतान असंतुलन को दूर करने के उपाय। देखिए किससे हो सकता है, या तो हम राजकोषीय घाटे में कमी करें, मुद्रा का अवमूल्यन करें, क्या करें, राजकोषीय घाटे में कमी, मुद्रा का अवमूल्यन, विदेशी निवेश का आकर्षण, विदेशी सहायता की प्राप्ति, निर्यात शुल्क में कमी, समाप्ति तथा निर्यात सब्सिडी, ठीक है, क्या क्या है, निर्यात शुल्क में कमी या समाप्ति कर दो या निर्यात सब्सिडी में, ठीक है, आयात शुल्क, आयात कोटा आदि को लगाना, ठीक है, इससे हमारा क्या हो जाएगा, भुगतान असंतुलन दूर हो जाएगा, ठीक है, आयात शुल्क, आयात कोटा आदि को लगाना। अब आइए नेक्स्ट क्या देखते हैं, देखिए व्यापार संतुलन, बैलेंस ऑफ ट्रेड, क्या है, बैलेंस ऑफ ट्रेड। देखो क्या है बैलेंस ऑफ ट्रेड, एक निश्चित, एक निश्चित समावधि में, निश्चित समय के दौरान आप बोल सकते हैं इसको, किसी देश के निर्यातों और आयातों के मूल्यों का अंतर होता है। क्या है व्यापार संतुलन? संतुलन व्यापार संतुलन क्या है? व्यापार संतुलन को तब संतुलित कहा जाता है जब वस्तुओं का निर्यात आयात के बराबर होता है। मैंने अभी आपको बताया है कि जितना आप निर्यात करिए उतना ही आपको क्या करना पड़ेगा, आयात करना पड़ेगा। जितना आपको एक्सपोर्ट करना है उतना आपको इंपोर्ट भी करना होगा, ठीक है। ये हमारा किसमें आएगा, ठीक है। क्या हो गया, जितना आपने निर्यात किया उतना आपने आयात किया, ठीक है। और क्या है इसमें क्या हमने बताया, एक निश्चित समावधि में किसी देश की निर्यातों और आयातों का मूल्यों का जो अंतर होता है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, व्यापार संतुलन बोलते हैं, ठीक है। ओके, संतुलित कब कहा जाता है? देखिए मैं आपको कई बार इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि क्या होता है, कई बार सुनने से आपको याद हो जाता है, इसीलिए मैं कई बार रिपीट करती हूँ, ठीक है, कई बार रिपीट करती हूँ इसी वजह से। अब आइए हम लोग देखते हैं भारत में विदेशी निवेश, ठीक है, क्या है भारत में विदेशी निवेश मतलब क्या होता है, निवेश से हमारा तात्पर्य क्या होता है, विदेशी निवेश से मतलब क्या है, विदेश स्थित किसी संस्थागत निवेशक द्वारा भारत में किए गए निवेश से है। क्या है, जो हमारा निवेश हो रहा है विदेशी संस्थागत द्वारा कहाँ हो रहा है, इंडिया में हो रहा है, यानी भारत में हो रहा है, तो उसको हम बोलेंगे भारत में विदेशी निवेश हुआ है, ठीक है। तो इसमें देखिए भारत का विदेशी निवेश दो रूपों में किया जाता है, ठीक है। देखिए क्या है, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश जिसे हम लोग बोलते हैं एफडीआई, ठीक है, और क्या विदेशी पोर्टफोलियो निवेश जिसको बोलते हैं एफपीआई। अच्छा वहाँ पे क्या था, अभी हमने यहाँ पे देखा था एफआईआई नहीं एफपीआई विदेशी फंड, ठीक है, एफपीआई पोर्टफोलियो निवेश में क्या है एफपीआई, ठीक है, ध्यान रखिएगा यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है एफपीआई, ठीक है, याद रखिएगा एफपीआई, ठीक है। आइए तो क्या हमने अभी देखा कि विदेशी निवेश का दो रूप में आगमन होता है, एक हमारे एफडीआई के रूप में होता है, एक एफपीआई के रूप में होता है, ठीक है, एफपीआई के रूप में होता है। अब हम सबसे पहले पढ़ेंगे एफडीआई के रूप में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश क्या है, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश। देखिए क्या है, किसी देश की एक कंपनी द्वारा दूसरे देश में उत्पादन व वितरण में सीधा निवेश करना, ठीक है, यानी कोई देश की कंपनी है, ठीक है, मान लो, मान लीजिए कि अमेरिका की कंपनी है, ये हमारे इंडिया में क्या कर देती है, इंडिया में में लगा देती है, ठीक है, इंडिया में मतलब सेटअप कर देती है। किसी देश में उत्पादन व वितरण में सीधा निवेश करना, मतलब उस पर क्या कर रही है कंपनी, यहाँ पे निवेश करती है, ठीक है, निवेश करना, उस देश की कंपनी को खरीदना या कंपनी द्वारा उस देश में अपने पहले से स्थित कारोबार का विस्तार करना, ठीक है, क्या हो सकता है, या तो सीधा निवेश कर दे या उस कंपनी को खरीद ले या कंपनी द्वारा उस देश में अपने पहले से स्थित कारोबार का मतलब उसने यहाँ पे स्थित कारोबार है उसमें क्या कर दे, विस्तार करना, तो क्या कहलाता है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश। बस अपना इतना ध्यान रखिए कि कोई भी विदेशी कंपनी इंडिया में या किसी दूसरे देश में हम बात करें वहाँ पे अगर सेटअप कर देते हैं तो हमारा क्या कहलाता है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, या वहाँ पे कुछ पहले से सेटअप है या वहाँ पे विस्तार कर दे, ठीक है, या वहाँ पे विस्तार कर दे तब भी क्या कहलाएगा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, ठीक है।
अब देखिए, एक ऐसे निवेश से निवेशकों को दूसरे देश की कंपनी के प्रबंधन में आंशिक या पूर्ण स्वामित्व हासिल हो जाता है, ठीक है। देखिए, जो ऐसे जो हमारे निवेश किए जाते हैं, जो निवेशक होते हैं, जो निवेश किए जाते हैं, तो ऐसे जो निवेशक हो तो दूसरे देश की कंपनी जो होती है उसके प्रबंधन में आंशिक हो या पूर्ण हो, उसको क्या मिल जाता है, उसको राइट मिल जाता है, मतलब अधिकार मिल जाता है, स्वामित्व मिल जाता है, आप ऐसे कह सकते हो, ठीक है। ऐसे जो भी निवेशक होते हैं एफडीआई के द्वारा, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं क्या प्रत्यक्ष विदेशी निवेश से देखिए हमारा लाभ क्या क्या है, ठीक है। लाभ क्या है, देखिए इससे हमारा क्या लाभ है, देखिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा मिलता है, बिल्कुल सही है, ठीक है, क्योंकि एक दूसरे आएंगे जाएंगे तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा मिलेगा। कम उत्पादन लागत, जो उत्पादन लागत है वो कम हो जाएगी। प्रतिस्पर्धा को प्रोत्साहन मिलेगी, इसमें क्या होगा, कंपटीशन को कंपटीशन रहेगा जिसमें वस्तु की गुणवत्ता बढ़ेगी। देखिए अगर मार्केट में कंपटीशन नहीं रहेगा तो मान लीजिए एक कंपनी है, कोई भी कोई कंपनी एक है, मान लीजिए कोई कंपनी है एप्पल की, मान लीजिए मैं मान रही हूँ कोई भी कंपनी है, कंपनी है मान लो मोबाइल बेचता है वो, तो अगर एक ही कंपनी है तो वो अपने आ, में प्राइस में भी मनमानी करेगा ही, लेकिन साथ में भी वो क्वालिटी के साथ भी खिलवाड़ करेगा। बट उसी के साथ अगर आपने देख लिया है कि मार्केट में, में बहुत सारे मोबाइल्स आ गए, ये भी ले लो वो भी ले लो, तो क्या होगा, तो सब कंपटीशन में उतरने के लिए जो अपनी क्वालिटी हो गया उसको इंक्रीज कराएंगे और प्राइस भी जो हमारा रहेगा वो भी रीजनेबल रहेगा, ताकि अफोर्डेबल रहेगा, जो सब लोग खरीद सकें, ज़्यादा नहीं रहेगा, ठीक है। तो इससे क्या है, प्रतिस्पर्धा को प्रोत्साहन, जिससे वस्तु की गुणवत्ता बढ़ती है। यह स्थायी निवेश होता है तथा यह अपने साथ तकनीक, पूंजी एवं नवीन प्रबंधकीय प्रणाली लाता है और क्या कर देता है, संरचनात्मक सुधार भी होता है, संरचनात्मक सुधार भी होते हैं। देखिए इतना तो हो गया हाँ, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश से हमारा लाभ। अब हम देखेंगे इसकी सीमा कितनी है या इसकी लिमिटेशन कितना है। देखिए मल्टी ब्रांड खुदरा क्षेत्र में कितना है, इक्यावन प्रतिशत। कितनी सीमा है इसकी, इक्यावन प्रतिशत। F M radio, F M radio में फोर्टी नाइन प्रतिशत है, ठीक है। प्रिंट मीडिया में छब्बीस प्रतिशत है। निजी बैंकिंग क्षेत्र में चौहत्तर प्रतिशत है। मल्टी ब्रांड खुदरा व्यापार में इक्यावन प्रतिशत, अधिकांश क्षेत्रों में सौ प्रतिशत भी पाए जाते हैं। ये इसकी क्षेत्र की सीमा है। अब हम थोड़ा सी डेटा है, जो कि ये डेटा हमारा किसके है, है कब का है, ये सितंबर 2022 तक के अद्यतन आंकड़ों के अकॉर्डिंग है। उच्चतम एफडीआई इक्विटी अंतर्वाह आकर्षित करने वाले देश क्या है, देश जो उच्चतम एफडीआई, जो हायर एफडीआई इक्विटी करने वाले, आकर्षित करने वाले देश क्या है, ये जो हमारा डेटा है हमारा कितना दिया है, मिलियन अमेरिकी डॉलर में दिया गया है। किसमें दिया गया है, मिलियन अमेरिकी डॉलर में दिया गया है, ठीक है। क्या देखेंगे, सिंगापुर क्या है पहला में, सिंगापुर, यूएसए, मॉरिशस। सिंगापुर आप याद रखिएगा, ठीक है। सिंगापुर, सिंगापुर जो 2020-21 में था, इक्कीस बाईस में भी वही है, यूएसए, मॉरिशस। आपको ये सब तीन तक याद करना जरूरी है, ठीक है। यूएई, कैमन आइसलैंड, ठीक है। अब देखिए उच्चतम उच्चतम एफडीआई इक्विटी अंतर्वाह अंतर्वाह आकर्षित करने वाले वो देश थे, वो देश हैं, कई बार पूछ लिया जाता है। तो सबसे ज़्यादा क्या है एफडीआई, सिंगापुर, यूएसए, मॉरिशस, तीन चीज़ याद रखना है, ठीक है। ये देश है, कंट्री। अब मैं बात करूंगी क्षेत्र की बात करूंगी, किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा है, तो दो हज़ार बीस इक्कीस में, दो हज़ार इक्कीस बाईस में भी कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का भी ये हमारा पहले नंबर पर था। क्या था, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एवं हार्डवेयर का। दूसरा हमारा क्या है, निर्माण ढांचा, जिसमें निर्माण ढांचा क्या है, बुनियादी ढांचा गतिविधियां होती हैं, ठीक है। तीसरे में क्या है, सेवा क्षेत्र। चौथे में क्या है, ट्रेडिंग। पांचवें में क्या है, ऑटोमोबाइल्स। तो आपको बस इतना ध्यान रखना है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एवं हार्डवेयर, ठीक है, और क्या निर्माण ढांचा और सेवा क्षेत्र, तीन चीज़ आपको याद रखना है बस, और इतना ज़्यादा आप याद मत रखिएगा। अब देखिए क्या है, अब राज्य देखना है कि उच्चतम एफडीआई इक्विटी अंतर्वाह करने वाले हमारे राज्य कौन से हैं।
गुजरात, गुजरात था ये 2020-21 में, बट हम देखेंगे दो हज़ार, दो हज़ार बीस इक्कीस का भी यही है। क्या है, 20-21 का भी हमारा यही है हमारा, ठीक है। तो इसको 21 और 22 होना चाहिए, जो डेट है बाई, इक्कीस और 22 होना चाहिए, ठीक है। तो हमारे, हम यही डेटा याद करेंगे, पुराना डेटा हो गया, ठीक है। तो हमारा कर्नाटक पहले नंबर पे, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, तीन आपको देखना है। किस कहाँ देखेंगे, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटक, महाराष्ट्र और तमिलनाडु। अब हम देखेंगे विनिमय दर क्या होते हैं। विनिमय दर क्या होते हैं, देखिए थोड़ा सा ये फैक्ट वाले क्वेश्चन हो जाते हैं जिससे आपको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा, ठीक है। क्या फैक्ट है, देखिए विनिमय दर से, दर का तात्पर्य क्या है, दो देशों की मुद्राओं के आपसी परिवर्तनशीलता की दर से है। क्या है विनिमय दर, मतलब क्या होते हैं, जो, जो दो देशों, मतलब कैसे एक डॉलर, एक डॉलर क्या है, एक डॉलर हमारा है कितने रुपए के लगभग है, एक डॉलर जो एक अमेरिकी डॉलर है हमारे रुपये के कितने बराबर है, सत्तर रुपए के लगभग है, ठीक है। एक डॉलर है सत्तर रुपए अगर दोगे तो एक डॉलर बनेगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या होते हैं, जो इनमें आपस में चेंज हो जाता है। अगर आपको अमेरिका जाना है तो अपने पैसे को आप डॉलर में खर्च करना पड़ेगा, मीन्स आपको पहले चेंज कराना पड़ेगा, कहीं भी जाना है आपको दूसरे देशों में अगर वहाँ पे की मुद्रा अलग है तो, ठीक है। इसका निर्धारण देशों द्वारा बाजार की शक्तियों द्वारा भी होती है, जैसे हमारी मांग पूर्ति होती है उसी द्वारा होती है। इसका निर्धारण जो होती है देशों द्वारा एवं बाजार की शक्तियों द्वारा भी की जाती है। अधिकांश देशों ने विनिमय दर का निर्धारण हेतु बाजार प्रणाली को अपना लिया। जैसे विनिमय दर का निर्धारण होता है उसी के अकॉर्डिंग अपना क्या कर देंगे, मार्केट सिस्टम को भी अपना लिया है। विनिमय दर का निर्धारण देश के अंदर विदेशी मुद्रा की मांग एवं पूर्ति से होता है, ठीक है। इसके क्या है, विनिमय दर का निर्धारण कैसे होता है, यह किससे भी हो सकता है, देश के अंदर विदेशी मुद्रा की मांग एवं पूर्ति से होती है, कितनी मांग है और कितनी पूर्ति की जा रही है। भारत में विनिमय दर का जो निर्धारण होता है ये बाजार शक्तियों द्वारा की जाती है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। जब भी कोई चीज़ भारत के संदर्भ में आए तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारत में जो विनिमय दर का निर्धारण होता है बाजार शक्तियों द्वारा होता है, ठीक है, ठीक है। विनिमय दर का अलग अलग बताया गया कैसे हैं, ठीक है। इतना ध्यान रखिए, विनिमय दर से मतलब है जो दो कंट्रियों की मुद्राओं का आपस में परिवर्तनशीलता, ठीक है। ये हमारा क्या है, विनिमय दर। देखिए विदेशी पोर्टफोलियो निवेश क्या है, F P I. F P I हमारा क्या है, यह ऐसे निवेश उपकरणों की एक, एक श्रेणी है, यह एक, यह ऐसे, यह ऐसे हमारा क्या है कि श्रेणी है जिनका लेन देन अपेक्षाकृत आसान होता है। जो पोर्ट-, विदेशी पोर्टफोलियो निवेश होता है इसका जो लेन देन होता है ये आसान होता है तथा ये कम स्थायी होते हैं और ये किसी उद्यम में किसी अधिकार प्राप्त हिस्सेदारी या प्रतिनिधित्व नहीं करता है। मतलब क्या है, एफ डी आई में तो अधिकार मिल जाता है लेकिन एफ पी आई में अधिकार नहीं मिलता या इसका प्रतिनिधित्व हिस्सेदारी का नहीं करते हैं, ठीक है। ये उससे अपेक्षाकृत क्या होता है, ये कम स्थायी होता है, ठीक है, वो स्थायी होता है, ठीक है। ये देखिए यह एक ऐसे निवेश उपकरणों की श्रेणी है जिसका लेन देन अपेक्षाकृत आसान होता है और ये कम स्थायी हो सकते हैं और ये किसी उद्यम में किसी अधिकार प्राप्त हिस्सेदारी का प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं। इन उपकरणों में किसी विदेशी उद्यम के इक्विटी, ऋण पत्रों यानी सेवर, यानी शेयर अथवा उधार या कर्ज ब्रांड के माध्यम से निवेश में शामिल की जाती है। यानी कि इसमें क्या है, इसमें विदेशी उद्यम की इक्विटी या शेयर या कर्ज या उधार के माध्यम से शामिल किया जाता है। जैसे विदेशी संस्थागत निवेशक क्या है, विदेशी संस्थागत निवेशक जिसे एफ आई आई बोलते हैं, ठीक है।
यह आवश्यक नहीं है कि इसमें निवेशक का कोई दीर्घकालिक हित निहित हो, ठीक है। विदेशी संस्थागत निवेशक, यह आवश्यक नहीं है कि इसमें निवेशक का कोई दीर्घकालीन हित निहित हो, मतलब इसमें क्या है, ये शॉर्ट टर्म टाइम के लिए होता है और इसमें कोई भी हिस्सेदारी नहीं होती है, ठीक है। और ये इसका बहुत जल्दी आसान होता है, ठीक है, इसमें कोई बहुत लंबे समय तक उसमें उसका हित नहीं होता है, ठीक है। इतना आप ध्यान दीजिए मोटे मोटे तौर पर। अब देखते हैं हम लोग अवमूल्यन, अवमूल्यन क्या है। आइए हम लोग आइए हम लोग देखते हैं अवमूल्यन। अवमूल्यन क्या है और भारत में मुद्रा का अवमूल्यन कब कब हुआ है, आइए हम लोग देखते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि अवमूल्यन का अर्थ क्या है या अवमूल्यन का तात्पर्य क्या है। इसका जो तात्पर्य है, ठीक है, जिसे उस आ, क्या है, देसी मुद्रा के मूल्य में विदेशी मुद्रा के सापेक्ष कमी करना होता है, ठीक है। यानी क्या हो जाता है, जो हमारा मुद्रा है, मुद्रा है, हमारा जो पैसा है जो लेन देन के लिए की जाती है, विदेशी मुद्रा के सापेक्ष उसमें कमी कर दी जाती है, ठीक है, उसका जो वैल्यू है उसमें कमी कर दी जाती है, अवमूल्यन का मतलब है, ठीक है। जो विदेशी मुद्रा के सापेक्ष इसमें कमी कर दी जाती है, डिक्रीज कर दी जाती है मुद्रे के मूल्य में, मैं उसी को बोलते हैं अवमूल्यन, ठीक है। समझ गए। अवमूल्यन का कई बार पूछा है, अवमूल्यन का डिफिनेशन, अवमूल्यन का तात्पर्य क्या है, देसी मुद्रा के मूल्य में विदेशी मुद्रा के सापेक्ष कमी करना है, ठीक है। यानी कि जो हमारी हमारी चल रही है, हमारे पैसों में रुपया में कमी कर देना विदेशी मुद्रा की तुलना में, ठीक है। ये आप मोटा मोटा याद रख लीजिए। देखिए इसके जो परिणाम होते हैं, इसमें क्या हो जाता है, निर्यात जो होता है, एक्सपोर्ट जो होता है वो हमारा सस्ता हो जाता है, ठीक है, वो हमारा सस्ता हो जाता है, चीप हो जाता है। और जो हमारा इंपोर्ट होता है वो हमारा महंगा हो जाता है, कॉस्टली पड़ता है। इतना आप ध्यान में रखिएगा। अब हम देखेंगे भारत में मुद्रा अवमूल्यन कब कब हुआ है। ये हुआ है उन्नीस सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। कब हुआ? उन्नीस सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। दूसरी बार हुआ है पाँच जून उन्नीस सौ छाछठ को। और तीसरी बार अगर हम बात करें तो तीसरी बार बात हुआ है, कब हुआ है, उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ है, जो कि दो एक जुलाई है, एक और दो डेट है, मतलब एक जुलाई है और तीन जुलाई को हुआ है, ठीक है। आप लोग ध्यान रखिएगा। इसके जो प्रभाव हैं हम देखेंगे, प्रभाव हमारा क्या क्या है। इसके जो हमारा प्रभाव है, व्यापार संतुलन में सुधार, आयात में कमी, निर्यात में वृद्धि, ठीक है। क्या है, व्यापार संतुलन में सुधार की जाती है, इसमें क्या है, आयात में हम लोग कमी कर देते हैं क्योंकि आयात हमारा महंगा हो जाता है, कोई भी सामान हम मांग लेंगे वो महंगा हो जाएगा। निर्यात हमारा सस्ता हो जाएगा क्योंकि हमारी मुद्रा का मूल्य कम है, मुद्रा का मूल्य उस उस कंट्री की अपेक्षा हमारा कम है, तो हमारा वहाँ पे सस्ता हो जाएगा और हमें वहाँ से लेने के लिए ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे, तो वो आयात है, आयात में आयात हमारा महंगा होगा लाने में, तो हम आयात में कमी कर देंगे, ठीक है। इतना आप ध्यान दीजिए। देखिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन। देखिए अब मैं इसके बारे में नेक्स्ट डे लेक्चर लूँगी, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए हम लोग इतना ही करते हैं। मेरा लेक्चर आप लोगों को कैसा लगा आप जरूर फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और जितना हो सके आप शेयर करिए। Okay friends, thank you.